पूर्व भारतिय स्पिन गेंदबाज अनिल कुमले के लिए बेहत खास है और खास इस वजह से क्यूंकि आज ही के दिद साल 1999 में कुमले ने क्रिकेट इत्यास में ऐसा कर दिखाय था जिसे करने के लिए बड़े बड़े दिगज मात्र सोचते रह गए जी हाँ आज ही के दिन कुमले ने दिल्ली के फिरोशा कोटला स्टेडियम में एक पारी में दस विकेट लेने वाले गेंदबाज जिम लेकर के बाद दुनिया के दूसरे और भारत के पहले बोलर बन गये थे कुमले की ये उपलब्धी इसलिए भी बेहत खास थी क्योंकि उन्होंने इसे पाकिस्तान के खिलाफ हासिल किया था पाकिस्तान के साथ दो मैचों की सिरीज का वो दूसरा टेस्ट था 420 रनों का टार्गेट देने के बाद पाकिस्तानी टीम आखरी दिन मैच को ड्रॉ कराने के लिए आगे बढ़ रही थी हाला कि उनकी ये एक तमन्ना अधूरी रह गई मैच में 74 रन देकर 10 विकेट लेने वाले दिगज गेंदवाज कुमले उस मैच के हीरो रहे और उन्हें प्लेयर आफ दी मैच चुना गया ये जीत और भी खास बन गई थी क्योंकि भारत ने इस विपक्षी टीम को 19 साल में पहली बार हराया था